कल्पना कीजिए, एक व्यक्ति जो एचआईवी पॉजिटिव है, यानी जिसका इम्यून सिस्टम, प्रतिरक्षा प्रणाली कमजोर है, पिता बनना चाहता है, पर साथ ही वो यह भी चाहता है कि उसके बच्चे एचआईवी पॉजिटिव ना हो। वो डॉक्टर से सलाह करता है और डॉक्टर उससे कहता है, चिंता की कोई बात नहीं, आपके स्पर्म यानी शुक्राणु से हम सी सी आर पाँच नाम की जीन जनन कोशिका निकाल देंगे और आपके बच्चों के एचआईवी पॉजिटिव होने का रिस्क काफी कम हो जाएगा। यह डॉक्टर फिर इस व्यक्ति के स्पर्म से सी सी आर पाँच जीन निकाल देता है और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन आई वी एफ के द्वारा दो लड़कियां पैदा हो जाती हैं। आपको शायद ये लैबोरेटरी में बने डिजाइनर बेबी की बात एक कल्पित विज्ञान की कहानी लगी होगी, मगर ऐसा नहीं है। नवंबर 2018 में ही जियानकुई नाम के एक चाइनीज बायोफिजिसिस्ट ने ऐसा कर दिखाया। ये अच्छा हुआ या बुरा, ये तो केवल समय ही बताएगा। देखा जाए तो एक स्तर पर हम मनुष्य एक केमिकल फैक्ट्री हैं और जैसे जैसे विज्ञान प्रगति कर रहा है, हम इस केमिकल फैक्ट्री और इसमें बने रासायनिक सूप यानी हम, इसके बारे में हमारी जानकारी तेजी से बढ़ रही है। आज हम अपने DNA यानी genetic code के एक molecule तक को संशोधित कर सकते हैं। genetic code में यह महीन बदलाव लाने की हमारी बढ़ती क्षमता के आने वाले दशकों में परिणाम बहुत भारी होंगे, अच्छे भी और बुरे भी। विवाद आज genetically modified food यानी आनुवांशिक रूप से संशोधित खाद्य पदार्थ से कहीं आगे genetically modified humans यानी आनुवांशिक रूप से संशोधित मानव तक पहुंच चुका है। इस वीडियो श्रृंखला में हम genetics में हो रही तेज प्रगति के भिन्न आयामों को समझेंगे। genetics की फील्ड में जो विकास हो रहा है उसमें मानव भविष्य को पूर्ण रूप से परिवर्तित करने की भरपूर क्षमता है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स से भी ज्यादा। इस श्रृंखला के वीडियो देखने के बाद आप genetics के क्षेत्र में उभरते रुझानों को बेहतर ढंग से समझ पाएंगे, जैसे genetic engineering यानी दो अलग जीन्स के DNA का संयोजन, यहां तक कि दो अलग जीवों की जीन्स के DNA का संयोजन। उदाहरण के लिए डायबिटीज के रोगियों द्वारा उपयोग किए जाने वाली इंसुलिन, जो कि एक प्रोटीन है जिसको हमारे DNA की एक जीन बनाती है, इस इंसुलिन का अधिकांश उत्पादन आज कृत्रिम रूप से किया जा रहा है। मानव शरीर की इंसुलिन जीन को बैक्टीरिया के DNA से जोड़ दिया जाता है और फिर ये बैक्टीरिया इंसुलिन का उत्पादन करते हैं। इस विधि से इंसुलिन अधिक मात्रा और सस्ते में बन जाती है।
जेनेटिक टेस्टिंग यानी आनुवांशिक परीक्षण, उदाहरण के लिए रोगों के निदान के लिए DNA का परीक्षण या अपराध स्थल पर फॉरेंसिक परीक्षण या वंश परीक्षण, DNA testing to determine ancestry इत्यादि। gene therapy, रोगी की कोशिकाओं यानी सेल्स में एक दोषपूर्ण जीन को स्वस्थ जीन से बदल देना या जो जीन ठीक काम नहीं कर रही हो उसको निष्क्रिय कर देना, इसको gene therapy कहते हैं। gene editing यानी जीन संपादन, क्रिस्पर कैस नाइन नामक तकनीक के द्वारा DNA के मॉलिक्यूल्स को अलग तरह से जोड़ना, हटाना या बदलना। जिस चीनी बायोफिजिसिस्ट का जिक्र इस वीडियो के शुरू में मैंने किया था, उसने इसी क्रिस्पर विधि के प्रयोग से एचआईवी से जुड़ी सी सी आर पाँच नाम की जीन को उस आदमी के स्पर्म के अंदर से संशोधित कर दिया था। precision medicine यानी व्यक्तिगत चिकित्सा, ऐसी चिकित्सा प्रणाली जो एक मरीज की जीन्स में भिन्नता और उसके पर्यावरण और जीवन शैली में परिवर्तनशीलता को ध्यान में रखते हुए खास उस मरीज के लिए इलाज सुझाती है। epigenetics, epigenetics अध्ययन है जीन एक्सप्रेशन का। जीन एक्सप्रेशन यानी जीन अभिव्यक्ति। इसका मतलब है कि क्या एक जीन ऑन है या ऑफ और कितने समय के लिए। जीन का ऑन या ऑफ होना निर्भर करता है पर्यावरणीय कारकों, एनवायरमेंटल फैक्टर्स और नॉन कोडिंग DNA यानी DNA के वे अंश जो प्रोटीन नहीं बनाते परंतु प्रोटीन बनाने वाली जीन को ऑन या ऑफ करते हैं, इन पर। वैज्ञानिकों का आज ऐसा मानना है कि epigenetics का हमारे जीवन पर बहुत प्रभाव पड़ता है। telomeres और इनका बुढ़ापे से संबंध। telomeres क्रोमोसोम्स के चरम अंश हैं और वैज्ञानिकों का आज मानना है कि इन telomeres का उधड़ना ही कारण बनता है हमारे बूढ़े होने का। synthetic biology, प्रयोगशाला में मानव निर्मित DNA की संरचना और इससे नए जीवाणुओं का निर्माण। उदाहरण के लिए जुगनू के एक एंजाइम को एक पौधे के DNA में डालकर वैज्ञानिकों ने एक संशोधित पौधा बनाया है जो अंधेरे में चमकता है। शायद एक दिन यह जीन संशोधित पौधा बिजली से चल रही स्ट्रीट लाइट को बदल देगा। अगर 20वीं सदी थी इलेक्ट्रॉनिक्स रेवोल्यूशन यानी कंप्यूटर्स की, तो 21वीं सदी है genetic revolution यानी आनुवांशिक क्रांति की। और इलेक्ट्रॉनिक्स रेवोल्यूशन 2.0 जो आज बिग डाटा आधारित आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को एक नए स्तर पर ले जा रहा है, इन दोनों के कन्वर्जेंस की। genetic revolution और एआई का मिलाप मानव होने की परिभाषा को ही चुनौती दे सकता है।
आनुवांशिक क्रांति, genetic revolution, सही दिशा में जाए, इसके लिए ज़रूरी है कि हम इससे जुड़े नैतिक और मानवीय सवालों पर विवाद करें। ऐसी चर्चा के लिए ज़रूरी है कि पहले हम आनुवांशिक क्रांति को समझें। इस वीडियो श्रृंखला का यही प्रयास है। आनुवांशिक क्रांति के उभरते रुझानों को समझने के लिए अगले वीडियो में सबसे पहले हम आनुवांशिकी, genetics से संबंधित कुछ बुनियादी तत्वों की समीक्षा करेंगे।